Hello friends, मैं हूं हरेश और मैं आप सभी का इस Haresh classes YouTube channel के एक नई video में आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। आज हम यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के प्रोज के second lesson the fellow traveller नामक इस लेसन के थर्ड पार्ट का हिंदी अर्थ का अध्ययन करेंगे। इससे इसके दो भाग मैंने पहले ही अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने उन्हें नहीं वॉच किया है तो आप चैनल की प्ले लिस्ट में जाकर उन्हें वॉच कर सकते हैं, जिससे कि आपको यह थर्ड पार्ट भी अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो फ्रेंड्स, बिना समय को वेस्ट किए हुए आज हम यहाँ से अध्ययन करेंगे। इससे पहले हमने यहाँ तक अध्ययन कर लिया था कि you are about to die, आप लगभग मरने वाले हो या आप मरने वाले हो। तो आई मतलब मैंने, स्ट्रक मतलब प्रहार किया, अ स्विफ्ट मतलब एक तेज, लीथल मतलब प्राणघातक, ब्लो मतलब प्रहार, वैसे मुक्का होता है, विद मतलब से, माई मतलब अपने, राइट मतलब दाएं, हैंड मतलब हाथ। तो I struck a swift lethal blow with my right hand, मैंने अपने दाएं हाथ से एक तेज प्राणघातक प्रहार किया। ही मतलब वह यानी कि मच्छर, डज्ड बच निकला, the attack उस हमले से या उस प्रहार से या उस आक्रमण से, विद मतलब साथ, एन इंसोलेंट अपमान के, ईज मतलब आसान। तो he dodged the attack with an insolent ease, वह उस प्रहार से अपमान के साथ आसानी से बच निकला। दैट जिसने, ह्यूमिलिएटेड अपमानित किया, मी मतलब मुझे, दैट ह्यूमिलिएटेड मी जिसने मुझे अपमानित किया। तो पूरा देख लेते हैं friends. He dodged the attack with an insolent ease that humiliated me, वह उस हमले से या उस आक्रमण से अपमान के साथ बच आसानी से बच निकला जिसने मुझे अपमानित किया। तो आगे है फ्रेंड्स, माई मतलब मेरा, पर्सनल मतलब निजी या व्यक्तित्व, वैनिटी मतलब गुरूर या फिर घमंड, वॉज अराउज्ड जाग गया। My personal vanity was aroused, मेरा निजी व्यक्तित्व या मेरा निजी गुरूर जाग गया। आई मतलब मैंने, लंगेड पीछा किया, एट मतलब पर, हिम मतलब उसका या उस पर। आई लंगेड एट हिम मैंने उसका पीछा किया, विद मतलब साथ, माई हैंड अपने हाथ, विद माई पेपर अपने पेपर वाले। तो I lunged at him with my hand with my paper, मैंने उसका अपने पेपर वाले हाथ के साथ पीछा किया। यानी कि जो राइटर थे उनके हाथ में जो अखबार था उस अखबार वाले हाथ के साथ उन्होंने उस मच्छर का पीछा किया। तो आगे फ्रेंड्स, आई मतलब मैं, जंप्ड कूद गया, ऑन मतलब पर, द सीट मतलब उस बैठिका या सिंहासन या सीट पर। I jumped on the seat मैं उस बैठिका पर कूद गया, एंड और परस्यूड पीछा किया, हिम मतलब उसका, राउंड मतलब चारों तरफ या आसपास, द लैंप मतलब उस लैंप के। तो I jumped on the seat मैं उस बैठका पर कूद गया and pursued him round lamp और उस लैंप के चारों तरफ़ उसका पीछा किया। आई मतलब मैंने, यानी कि राइटर ने एडॉप्टेड स्वीकार कर लिया या मान लिया टैक्टिस चतुराइयों को ऑफ़ मतलब कि फ्लाइन मतलब बिल्ली से कनिंग मतलब चालाकी। I adopted tactics of feline cunning मैंने उसकी बिल्ली सी चालाकी की चतुराइयों को स्वीकार कर लिया, यानी कि राइटर मान गया कि वह बिल्ली की तरह चालाक है। वेटिंग प्रतीक्षा करता रहा, टिल मतलब तब तक ही हैड अलाइटेड ही मतलब वह हैड अलाइटेड नीचे उतर जाने तक। तो waiting till he had alighted उसके नीचे उतर जाने तक मैं उसका प्रतीक्षा करता रहा या इंतज़ार करता रहा। तो आगे फ्रेंड्स अप्रोचिंग निकट पहुँचते हुए with a horrible stealthiness a horrible मतलब एक भयानक स्टिल्थनेस मतलब चुपके से तो अत्यधिक चुपके से स्ट्राइकिंग प्रहार करता रहा विद अ सडन अचानक एंड और टेरिबल मतलब भयानक स्विफ्ट मतलब तेज़ी तो टेरिबल स्विफ्टनेस यानी अत्यधिक तेज़ी। तो पूरा देख लेते हैं friends. Waiting till he had alighted उसके नीचे उतर जाने तक प्रतीक्षा करता रहा। Approaching with a horrible stillness striking with a sudden and terrible swiftness और अत्यधिक चुपके के साथ निकट पहुँचते हुए और अत्यधिक तेज़ी के साथ अचानक उस पर प्रहार करता रहा। तो फ्रेंड्स आगे है। इट मतलब यह वॉज़ मतलब था, ऑल मतलब सब, इन वैन व्यर्थ। तो it was all in vain यह सब व्यर्थ था। ही मतलब वह यानी कि मच्छर, प्लेड मतलब खेला, विद मी मतलब मेरे साथ। ही प्लेड विद मी वह मेरे साथ खेला, ओपनली खुले रूप से एंड ऑस्टेंशियसली और दिखावे के साथ। तो he played with me openly and ostentatiously वह खुले रूप से और दिखावे के साथ उसने मेरे साथ खिलवाड़ किया या उस, वह मेरे साथ खेला। लाइक मतलब जैसे कि आ स्किलफुल, आ मतलब एक स्किलफुल मतलब चतुर या कुशल, मेटाडोर बैल से लड़ने वाला योद्धा, फाइनेंसिंग सामना करता है, राउंड मतलब गोल घेरे में, एन मतलब एक इनफ्यूटेड क्रोधित किए गए बुल मतलब बैल का। तो like a skillful matador financing round an infuriated bull, जैसा कि एक चतुर बैल से लड़ने वाला योद्धा एक गोल घेरे में एक क्रोधित किए गए सांड का सामना करता है। यानी कि राइटर मान गया था कि वह एक जैसे कि एक कुशल सांड से लड़ने वाला या बैल से लड़ने वाला योद्धा होता है, वह एक गोल घेरे में क्रोधित किए गए बैल का सामना करता है, जिस तरह से उसने मेरे साथ खिलवाड़ किया। इट मतलब यह वॉज़ मतलब था, ओबियस मतलब स्पष्ट, it was obvious यह स्पष्ट था, दैट कि ही मतलब वह वॉज़ इंजॉइंग आनंद ले रहा था, हिमसेल्फ मतलब अपने आप में। It was obvious that he was enjoying himself, यह स्पष्ट था कि वह अपने आप में आनंद ले रहा था। दैट और यह भी स्पष्ट था कि, तो फ्रेंड्स आगे है इट मत it was for this इसके लिए, दैट ही हैड ही मतलब वह हैड डिस्टर्ब्ड भंग किया था या बाधित किया था, माई मतलब मेरे, रिपोज मतलब आराम को। तो it was obvious that he was enjoying himself, यह स्पष्ट था कि वह अपने आप में आनंद ले रहा था। दैट और यह भी स्पष्ट था कि it was for this इसके लिए that he had disturbed my repose इसके लिए वह मेरे आराम को भंग या बाधित किया था। ही मतलब वह वांटेड मतलब चाहता था, अ लिटिल मतलब थोड़ा सा, स्पोर्ट मतलब खेल। He wanted a little sport वह थोड़ा खेल चाहता था, यानी वह थोड़ा खेलना चाहता था। एंड और वॉट मतलब कौन सा या क्या, स्पोर्ट मतलब खेल, लाइक मतलब की तरह, बीइंग चेस्ड पीछा किया जाना, बाई मतलब के द्वारा, दिस मतलब इस, ह्यूज मतलब विशाल, लंबरिंग भारी भरकम, विंड मिल पवन चक्की की तरह, ऑफ अ क्रिएचर एक प्राणी। तो and what sport like being chased by this huge lumbering windmill of a creature, इस विशाल भारी भरकम पवन चक्की की तरह एक प्राणी के द्वारा पीछा किए जाने की तरह कौन सा खेल होता है। तो फ्रेंड्स यह अफर्मेटिव सेंटेंस इंट्रोगेटिव सेंटेंस है जिसका निगेटिव अर्थ आएगा। जैसा कि आप देख सकते हो क्वेश्चन मार्क लगा है। ट्रांसफॉर्मेशन में आपको ऐसा रूल पढ़ा होगा या पढ़ने को मिलेगा। तो यानी कि जो मच्छर था वह यह सोचता है कि इस विशाल भारी भरकम और पवन चक्की की तरह एक प्राणी के द्वारा उसका पीछा किए जाने की तरह कौन सा खेल होता है। अंदर से आवाज आती है कोई भी खेल नहीं होता है। हु मतलब जो टेस्टेड इतना स्वादिष्ट था, सो गुड और इतना अच्छा था, Who tested, who मतलब जिसका, टेस्टेड मतलब स्वाद, सो मतलब इतना, गुड मतलब अच्छा। तो who tested so good, इसका स्वाद इतना अच्छा था। एंड और सीम्ड प्रतीत होता था, सो मतलब इतना, हेल्पलेस मतलब असहाय, एंड और सो मतलब इतना, स्टूपिड मतलब मूर्ख। तो फ्रेंड्स पूरा देख लेते हैं। Who tested so good, जिसका स्वाद इतना अच्छा था, and seemed so helpless and so stupid, और वह इतना असहाय और इतना मूर्ख प्रतीत होता था। यानी कि जो राइटर था वह मच्छर को मारने का बार बार प्रयास कर रहा था, तो वह इतना असहाय और मूर्ख प्रतीत होता था। आई मतलब मैंने, बिगेन टू लगा या शुरू कर दिया, एंटर इनटू प्रवेश करना, the spirit मतलब आत्मा में, ऑफ the fellow उस साथी की। तो I began to enter into the spirit of the fellow, मैंने उस साथी की आत्मा में प्रवेश करना शुरू कर दिया था। तो फ्रेंड्स आगे, ही मतलब वह, बाज मतलब था, नो मतलब नहीं, लॉन्गर मतलब अब, अब मीर केवल, इंसेक्ट एक कीड़ा। तो he was no longer a mere insect, वह अब केवल एक कीड़ा नहीं था। ही मतलब वह, वॉज डेवलपिंग विकास कर रहा था, इनटू मतलब में, अ पर्सनैलिटी व्यक्तित्व में या एक व्यक्तित्व में, एंड इंटेलिजेंस और बुद्धिमत्ता में। तो he was no longer a mere insect, वह केवल अब एक कीड़ा नहीं था। He was developing into a personality and intelligence, वह एक व्यक्तित्व और बुद्धिमत्ता में विकास कर रहा था। दैट जिसने या जो कि, चैलेंज्ड चुनौती की, चुनौती दी, the possession अधिकार, ऑफ this compartment इस डिब्बे की, विद मी मुझे, ऑन इक्वल टर्म्स समान शर्तों पर। इक्वल मतलब समान, टर्म्स मतलब शर्त, ऑन मतलब पर, तो समान शर्तों पर। तो फ्रेंड्स पूरा देख लेते हैं। He was developing into a personality and intelligence that challenged the possession of this compartment with me on equal terms. वह एक व्यक्तित्व और बुद्धिमत्ता में विकास कर रहा था जिसने इस डिब्बे के अधिकार पर समान शर्तों पर मुझे चुनौती दी। आई मतलब मैंने, फेल्ट महसूस किया, my heart अपने हृदय को, वार्मिंग नम होते हुए, टुवार्ड्स मतलब के प्रति, हिम मतलब उसके। तो I felt my heart warming towards him, मैंने अपने हृदय को उसके प्रति नम होते हुए महसूस किया।
एंड और the sense Bhavna of superiority श्रेष्ठता की फेडिंग मुरझाते हुए या समाप्त होते हुए। तो I felt my heart warming towards him and the sense of superiority fading. मैंने अपने हृदय को नम होते, उसके प्रति नम होते हुए और अपनी श्रेष्ठता की भावना को मुरझाते या समाप्त होते हुए महसूस किया। यानी कि जो लेखक थे उन्होंने यह महसूस अपने हृदय को उसके प्रति नम होते हुए महसूस और जो उनकी श्रेष्ठता की भावना थी उसे समाप्त होते हुए महसूस किया। हाउ मतलब कैसे, हाउ मतलब कैसे, कुड मतलब सकता था, आई मतलब मैं, फील महसूस, सुपेरियर श्रेष्ठ या अधिक श्रेष्ठ, टू मतलब से या की अपेक्षा, आ क्रिएचर एक प्राणी की। तो फ्रेंड्स यहाँ कंपेरेटिव या जो कंपैरिजन करने वाला शब्द होता है वह सुपेरियर के साथ then प्रयोग नहीं होता है, वह टू होता है। तो how could I feel superior to a creature, कैसे मैं एक प्राणी की अपेक्षा अपने आप को अधिक अधिक श्रेष्ठ महसूस कर सकता था। हु मतलब जो, वॉज मतलब था, सो मतलब इतना अधिक, मैनिफेस्टली स्पष्ट रूप से, my master मेरा स्वामी, इन the only केवल एक, कंपटीशन प्रतिस्पर्धा में, इन विच जिसमें कि, बी मतलब हम लोग, हैड एवर, हैड मतलब एवर मतलब प्राय, एंगेज्ड उलझ गए थे। तो पूरा देख लेते हैं friends. How could I feel superior to a creature, मैं कैसे मैं एक प्राणी की अपेक्षा अपने आप को अधिक श्रेष्ठ महसूस कर सकता था। हु मतलब जो, was so manifestly my master in the only competition, जो कि स्पष्ट रूप से केवल एक ही प्रतिस्पर्धा में मेरा स्वामी बन गया था। इन विच जिसमें कि we had ever engaged, जिसमें कि हम लोग प्राय उलझ गए थे। Why not क्यों नहीं, बी मतलब हुआ जाए, बी मतलब होना तो हुआ जाए, मैग्नीमियस उदार, अगेन मतलब फिर से या पुनः। Why not be magnanimous again, क्यों नहीं पुनः उदार हुआ जाए। तो मैग्निमिटी यानी कि उदारता, एंड मतलब और, मर्सी दया, मैग्निमिटी एंड मर्सी उदारता और दया। यहाँ फ्रेंड्स वर नहीं आर होना चाहिए, तो आर होते हैं जैसा कि बी वर्ब में होना अर्थ देते हैं। The noblest मतलब सबसे श्रेष्ठ, एट्रीब्यूट्स गुण, ऑफ मैन, ऑफ मतलब के, मैन मतलब व्यक्ति। तो magnanimity and mercy are the noblest attributes of man, उदारता और दया मानव के सबसे श्रेष्ठ गुण होते हैं। आगे फ्रेंड्स, तो इससे आगे वाले वीडियो में फ्रेंड्स हम इस चैप्टर को अच्छी तरह से कवर कर लेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till take care and have fun.